जिसका आप लोगों का बेसब्री से इंतज़ार था, वो घड़ी अब आ चुका है। जी हाँ, ipl match अब शुरू होने वाला है। अगर बात करें ipl का, अगर जो क्रिकेट को समझता है, क्रिकेट को देखता है, तो उसे ज़रूर ipl के बारे में पता होगा। ipl 22 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। इसमें पहला मैच csk और rcb खेलेगा। csk जो कि पांच ट्रॉफी ऑलरेडी जीत चुका है, वो छठा ट्रॉफी जीतने के लिए तैयारी कर रहा है। मगर rcb जो कि अभी तक एक भी ट्रॉफी नहीं जीत पाया है, वो भी यही चाहता होगा कि ये ट्रॉफी अपने नाम करे। rcbfans जो कि हर एक साल निराश होते हैं, वो भी यही चाहेंगे कि कम से कम इस बार ट्रॉफी rcb लेकर आए। लेकिन cskfans यही चाहेंगे कि इस बार भी csk ही जीते, क्योंकि शायद msdhoni का ये आखिरी सीजन होगा। इसलिए सभी cskfans यही चाहते हैं कि ये ट्रॉफी csk ही जीते और msdhoni का ये सीजन यादगार बनाए। अगर बात करें हम msdhoni का, जिन्हें हम कैप्टन कूल कहते हैं, उन्होंने अपने फेसबुक पेज पर कुछ ऐसा बात लिख दिया जो देखकर हमें यही लग रहा है कि शायद msdhoni तीन या चार नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं। ये फिक्स है या नहीं ये तो नहीं बता सकते, लेकिन हाँ csk में कुछ बदलाव देखने को जरूर मिलेगा। जैसे कि बात करें ओपनर्स का, पहले csk की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ और डेवन कॉनवे ओपनिंग करते थे, लेकिन अभी csk ने डेरियल मिचेल को चौदह करोड़ में खरीदा है, जिसे देखकर यही लग रहा है कि ऋतुराज गायकवाड़ और डेरियल मिचेल इस बार ओपनिंग करेंगे और शायद डेविन कॉनवे थर्ड नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं। अब की बार csk टीम पहले से भी ज़्यादा स्ट्रांग लग रहा है, क्योंकि csk Rachin Ravindra और रविंद्र जडेजा जैसे बेस्ट ऑलराउंडर लेकर आ रहे हैं। अगर बात करें rcb का, इसमें एक से एक बैट्समैन है, लेकिन बात करें बॉलर्स का, जो कि थोड़े कमज़ोर दिखने को मिलता है, लेकिन rcb ने ये गलती इस बार नहीं दोहराया और कैमरन ग्रीन जो कि एक बेस्ट बॉलर हैं, उन्हें अपने टीम में शामिल किया है। ये मैच देखने के लिए हम बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और ये मैच एक ज़बरदस्त मैच होगा, तो ये मैच ज़रूर देखें और मुझे भी सपोर्ट ज़रूर करें। आपको क्या लगता है कौन जीतेगा?